देख बार फिट से अपराधियों ने पुलीस को चुनौती दी है बाइक सबार तीन अपराधियों ने सोमवार की दोपहर सदर प्रखड में के घासिपूर के मोहली टोला में भारतिय स्टेट बैंक के ग्राहक सेवा केत्र से हथियार के बल पर एक दशमलो शुन्य आठ लाख रुपई लूट लिया अपराधि केंद्र में लगे सीसी टीवी भी उखाड ले गए सूशना के बाद पुलीस मौके पर पहुची और चानमिन शुरू कर दी संच्वालक मौहमद नफीस आलम के बयान पर तीन अपराधियों के खिलाफ मामला दर्श किया गया जानकारी के नुस्यार ग्यारह बजे संच्वालक केंद्र में कामकाश निप्टा रहा था तभी बैक सबार्तीन अपराधि अंदर आये और पिस्तल दिखा कर संच्वालक को कबजे में ले लिया इसके बाद अपराधियों ने लौकर में रखा एक दशमलाव शुन्य आठ लाख रुपिया और सीसी टीवी उखाड लिया अपराधियों ने संच्वालक से उनकी बैक की चावी भी मांगी लेकिन उनके अनुरोध पर बैक छोड़ दिया गया इसके बाद अपराधिया राम से चलता बना क्या तीन आदमी खा पुरा नकापोस में था पुरा घंचा माना वगा था और डेड़ लग कधी लगभव कि मेरे कॉंट्र में कोई नहीं था यहां पर खाली इस चगडभंगा तरफ कि इस आस्ताम यहां से निकला कुछ दिखता है उतना दूर के बाद आगे भी रस्ता है अब उदर से किदर गया वो नहीं बता पाएंगा वेकिन इधर तूठ है शगडभंगा से उदर ही गया तो डारेक का आके बंदुग बिढ़ा के ओला पैसा निकालिया अच्छ सब के पास बंदुग है तो यह तीनो था हम देख पाए क्या ने पुरा बोले तो गंचा लेक सिसी टीवी सा वो भी उखाड के ले गया है तो गया नाम हूआ अपका मौमद नफशी जारम वारदात की सुष्णा मिलने पर मुफसिल थाना की प्रभारी थाना प्रभारी नंद कुमार सिंगबा वीवी ओपी प्रभारी अनूज कुमार पूरी टीम के साथ मौके पर पहुचे और मामले की जौश शरूखी इसके बाद अज्य जौश टीमों ने आकर साक्ष एकत्रि प्रभारी थानेदार ने बताया कि नकाव पोश तीन अप्राध्यों ने पिस्तल जैसी चीज दिखा कर वारदात को अंजाम दिया है एक दशमलो शुन्य आठ लाग की लूट हुई है संच्वाला के बयान पर बामला दर्श कर अप्राध्यों की पहिच्वान का प्रयास कि प्रयाज आरहा है